Hello students, hope you all are fit fine and healthy आज का हमारा टॉपिक है water animals यानि की समुदरी जीब जो पानी में रहते हैं, उन्हें हम water animals कहते हैं कौन-कौन से होते हैं water animals? whale, whale कहा रहती है water में और ये महसागरों में पाई जाती है और ये सबसे बड़ी होती है gold fish यानि की सुनहेरी मचली ये देखने में बहुत सुन्दर होती है ये golden रंकी होती है jellyfish, jellyfish भी पानी में पाई जाती है और ये एक छत्री जैसे अकार की होती है ये पीले रंकी होती है crab, crab means केकडा जो काफी सारी legs होती है और नुकीले इसके nails होती है turtle, turtle means turtle means कच्छुआ ये land पे भी पाया जाता है और समुद्र में भी पाया जाता है dolphin, dolphin means जो जल्दी ही दोस्त बन जाती है और ये एक बहुत ही सुन्दर होती है और मोटी भी होती है octopus, octopus एट लैक्स वाली समुद्री जीव है sea horse यानि की समुद्री घोडा और ये यलो रंका होता है shark, shark मचली भी सम महासागरों में पाया जाती है ये भी वेल की तरह बहुत बड़ी होती है starfish, starfish एक star की shape की होती है और ये भी समुद्र में ही पाया जाती है next है lobster, इसको जींगा मचली कहते है इसी तरीके से आपको भी इनके नम revise करने हैं और learn करने हैं इनकी पहचान भी करनी है ओके बच्चो बबाई